नमस्कार घरेली उप्चार में आपका स्वागत है कहीं भी रहें खुशाहाल रहें मित्रों आज हम इस वीडियो में एक ऐसा सम्मोहन आकर्शन सक्ति बढ़ाने के लिए एक टोड़का उपाय दे रहा हूँ मित्रों आप लोग हमारे चैनल से भी बहुत से आकर्शन सम्मोहन विद्या को देखे हैं और किये भी होगे और अन्य चैनल से भी आप लोग किये होगे लेकिन आज एक ऐसा सम्मोहन आकर्शन दे रहा हूँ जो की करने में भी बेलकूल आसान है और एसा यह जड़ है कि अगर इसको नियमित रूप करने से आपका शरीर सम्मोहन और आकर्शन सक्ति से भरपूर बना रहेगा और जीस काम को आप चाहेंगे वह काम को अपने तरफ यह आकर्शित करता है जो काम को सोचेंगे वह काम आपका बन जाएगा जिसे आप चाहेंगे उसे आप आकर्शित कर सकते हैं सम्मोहित कर सकते हैं यह एक जबरजस्ट सक्ति वाला पौधा है तो मित्रों आप तरह तरह के कार्य को सफल बना सकते हैं और कहीं भी सफल रहेंगे तो मित्रों इसके लिए आपको मदार का जड़ लेना होगा तो मित्रों आँक मदार एकवन से सभी लोग परचीत हैं तो आप सुमवार या सुक्रवार के दिन चाहे वो सफेद आँख हो या बैगनी रंगवाला हो दोनों में से किसी को आप ले सकते हैं लेकिन आपको जड़ को खोद के लाना होगा और जब आप जड़ खोदने जाएंगे उसके पहले उस पौधे से आपको निवेदन करना होगा बिंती करना होगा कि मैं आज इस पौधे का जड़ को ले जाऊंगा सम्मोहन आकरशन कार्ये के लिए यह बिंती करने के बाद तब आप उस जड़ को खोदें और खोद के घर लाएंगे और सुखा कर उस जड़ को सुखा कर दो दो इंच का टुकड़ा करके आप सुरप्षित रख लें तो मित्रों चलें सबसे पहले हम आँक मदार एकोन का पवधा दिखा दो तो मित्रों आपने आँक कहिए मदार कहिए एकोन कहिए इसका कई नाम है तो आपने खोद कर जड़ को सुखा कर रख लें और एक टुकड़ा को अपने जेब में अपने पास हमेशा रखें और जब भी आपको असनान करना हो तो पंदरह मीनट पहले एक टुकड़ा को असनान करने वाला पानी में डालने और पंदरह मीनट छोड़ दें पंदरह मीनट के बाद उस पानी से असनान करें और उस जड़ को पानी से निकाल कर फिर सुखा कर सुरक्षित रख लें मित्रों यह क्रिया आपको प्रत दिन करना होगा असनान उसके बाद आप देखें आपका सरीर बिना तंत्र मंत्र टोटके के अकरशन से भरा हुआ है अब यह समझें कि आप एक आकरशन सक्ती का केंद्र बन गये हैं आप जिसके पास जाएं वह आप के तरफ आकरशित होगा सम्मोहित होगा जो भी काम करेंगे वह आपके तरफ खिचा हुआ चलाया है यहाँ ऐसा एक बेजोल सम्मोहन आकरशन सक्ती है तो मित्रों अगर इस परियोग को आप प्रत दिन असनान करते हैं और एक टुकड़ा अपने पास में रखते हैं तो आप से कोई काम हाँ से नहीं जाएगा और जहां भी जाएगे आपका मान समान परतिष्टा बना रहेगा आपके तरफ लोग अकर्षित होते रहेंगे सम्मोहित होते रहेंगे तो मित्रों एक बात का और ध्यान रखें इस परियोग काल में मीट और सराब नहीं खाना पीना है और असनान प्रतिदिन करना है वही जो है एक टुकड़ा काड़के जो रखें है उसको पंदरा मिनट पहले डाल दीजिए और पंदरा मिनट के बाद उसी पानी से असनान करिए और एक टुकड़ा हम ऐसा अपने पास रखिए मित्रों यह जो है इतना सहज और असान है और बेजोर आकरशन सम्मोहन सक्ती से भरावावावावावावावावावावावाव तो हम इसी तरह से आपको वीडियो देता रहूँगा और आप वीडियो से घर बैठे भरपूर लाब को उठा सकते हैं तो इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजिए इजाज़त नमस्कार